हेलो स्ट्रेंट्स मैं प्यूस राजपूत और आप अपना चैनल प्यूस कोचिंग क्लासेज जैसे बच्चों हमारी केस इस्टेडी कोस्टन्स की एक स्रीज चल लेए और हमने पिन दो चैप्टर यानि कि इन दोनों के पैसेज कंप्लीट कर लिए थे उसी को आगे बढ़ा रहे हैं और बच्चों अब देखते हैं हम कोडिनेट जोमेटरी के पैसेज तो सुरू करते हैं पैसेज नमबर 15 क्या कहता है के रहे है कि अब देखो बच्चो आपके पास 5 points गीवन है ठीक है आपके पास A है, B है, C है, D है और E है यह आपके पास 5 coordinates इंके भी गीवन है और कहना यह straight line पर है आपको जो C है उसके coordinates दिये हुए है 3, 4, D के दिये हुए 7, 7, और E के दिये हुए है X और 2 ठीक है बच्चो और हमसे पूछा गया है कि distance DE पूछी है और हमसे C और E के जो बीच की distance है वो हमें दी होई है बच्चो 10 units ये हमें 10 units दी होई है तो क्यों न पहले मैं CD निकालू चलो भई तो अगर मैं CD निकालता हूँ आपको देखो इस chapter में दो formula तो ऐसे हैं बिल्कुल याद रखने हैं कौन-कौन से हैं देखो मैं आपको बता देता हूँ पहला formula आपके पास कभी भी दो point दिये हूँ उनके बीच A के coordinate और B के coordinate आपको mention होंगे x1, y1 दूसरे के coordinate होंगे x2, y2 और इनके बीच की distance आपको निकालनी हो तो x2 माइनस x1 का square और y2 माइनस y1 का square तो आप ये distance formula बचो याद रखोगे ठीक है इतनी बात, distance formula में कोई दिकत और दूसरा क्या याद रखोगे, section formula section formula हमें ये बताता है कि अगर कोई भी point किनी दो point को किसी ratio में divide करे जैसे a है और दूसरा आपका coordinate है बचो b ये है x1, y1 दूसरा है x2, y2 जो divide करने वाला है उसके coordinate है x और y और ये divide कर रहा है अगर m is to n में तो आपके coordinate होंगे mx2, nx1 upon m plus n और y के coordinate होंगे बचो m y2, n y1 upon m plus n तो ये दो formula आपको याद रखने है इन passes के लिए के लिए है चलो बच्चो आगे बढ़ते हैं और एक midpoint का भी याद कर लो जब करी रहे हो तो midpoint के लिए तो midpoint के लिए बच्चो कुछ नहीं है आपके पास वो section formula की ही मदस्से कर सकते हो x1 plus x2 upon 2 और y is equal to y1 plus y2 upon 2 ये formula आपको याद रखने हैं चलो बढ़ते हैं पैसिस की वो क्या कहता है तो सबसे पहले आपके पास ABCDE 5 points से coordinate given है और हमें CE given है 10 तो मैंने CD निकालने की कोसिस करी मैंने आपको formula होना है x2 minus x1 का square और y2 minus y1 का square सही है तो अगर आप देखोगे तो 7 में से 3 के 4, 4 का square होता है 16 और 7 में से 4 के 3, 3 का square होता है 9 तो 16, 25 यानि कि यह आजाएगा 5 यानि कि जो CD है बच्चों वो आगई 5 अगर यह 5 आई तो simple सी बात है DE भी तो 5 होगी न पहीं जो आपके पास DE है वो आपकी total अगर आप चाहो तो CE में से CD माइनस कर दो CE में से CD को माइनस कर दो CE है 10 और CD है 5 तो यह भी आजाएगी 5 कोदिकत तो नहीं चलो तो पहला तो हमारा answer आ गया 5 units हम सब पूछा था DE तो हमारी हो गई 5 units अब हम सब पूछी ता value of X प्लस Y ओके चलो भई देखते हैं X प्लस Y जो कोड़े अब देखो ध्यान से तो बच्चो जो आपका यह कोडिनेट है D तो D कोडिनेट बच्चो आपका midpoint हुआ ना बई D point C और E का midpoint है कोई 5 distance इधार है तो 5 इधार है तो मैंने आपको भी midpoint formula बताया था तो X1 प्लस X2 upon 2 और दूसरा था Y is equal to Y1 plus Y2 upon 2 यह आपके पास था X1 प्लस X2 upon 2 Y1 plus Y2 upon 2 कोडिनेट आपको पता ही है देखो एक के 3 है एक का 7 है चलो गई एक का 3 है और यह हो गया 7 तो यह आ जाएगा X की value 14 में से 3 गए तो 11 ऐसे ही Y निकालते हैं तो Y की अगर कोडिनेट हो तो 4 और Y हो गए तो 4 plus Y upon 2 is equal to 7 तो Y की बच्चो आ जाएगी 14 minus 4 यानि की 10 अब आपके पास एक 11 है X और Y है 10 तो अगर मैं X plus Y निकालता हूं बच्चो तो 11 plus 10 यानि की 21 आ गया चलो गई तो X plus Y की value क्या आ गई 21 अब पूछाया अगला which of the following truth CDE are the vertices of strangle point CD are collinear तो हमसे एक straight line पर पूछाता और हमसे यह भी का गया है जो CDE हैं वो collinear ही होंगे state line पर आपको दिये होए हैं और जो D है वो midpoint है यानि कि जो CD है वो आपके DE के equal है तो CD जो है बच्चो वो collinear है CD is equal to DE यह हमारे पास है कोई बात के लिए रहे बात चलो गई अब कर दादा ratio in which we divide AC जो हमारा B है वो AC को किस ratio में divide कर रहा है यह हमसे पूछा है चलो भई इसे भी देख लेते हैं तो सबसे पहले आप A और C के coordinate लिखें और B के coordinate को आप मालने के स्टू 1 में divide करता है तो A के coordinate कितने है बच्चो A के है माइनस के 7 बाइ 3 और 0 और C के coordinate कितने है बच्चो तो C के coordinate है 3 और 4 और इसके है 0 और 7 बाइ 4 के लिए रहे लगाते हैं formula अब देखो आपके पास formula कितना था M X2 प्लस N X1 अपोन M प्लस N ठीक है न अब आप कोई सा भी लगा सकते हो चाहे X का लगा लो चाहे Y का आपके इच्च है तो K into 3 कितना आ जाएगा K into 3 प्लस 1 into minus 7 by 3 अपोन K plus 1 is equal to 0 क्योंकि इसका X coordinate 0 है चलो भई अब देखो आजाएगा 3K is equal to 7 by 3 तो K की value आजाएगी 7 by 9 ठीक है बहुत आसान है आप इसको M is to N भी मान सकते हैं K is to 1 भी मान सकते हैं अब आप इसमें satisfy कराके देख लो जैसे पहला कहा रहा है कि X plus Y का sum 0 हो अगर मैं कोई सा भी coordinate लों जैसे मैंने ए ले लिया तो क्या इन दोनों का sum 0 है नहीं क्या इन दोनों का difference 0 है नहीं तो आगे बढ़ते हैं तो मैं अगर तीसरी में satisfy कराता हूं इसमें तो देखो मेरे प 7 by 3 रखो और Y की जगे आप 0 रखो देखो क्या 0 आता है तो 3 से 3 cancel minus 7 0 plus 7 तो satisfy कर रहा है या नहीं तो आप कोई सा भी point रखके देखोगे तो satisfy जो भी करेगा वो ही आपका answer है तो C जो है वो satisfy कर रहा है बाकी नहीं कर रहे है के लिए इतनी बात तो आप उन coordinates को रखके देखे जो भी satisfy करेगा वो ही आपका answer है तो इस passes में बच्चों हमने दो चीज़े सीखी एक तो distance formula दूसरा section formula और उसी के साथ submit point तो तीनों चीज़े clear होगी passes clear होगया तो बच्चों आची class में सिर्व इतना ही thank you